So good evening everyone. आज जो अपना टॉपिक है that is basically about the stress and the stress management. बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो आपसे मुझे डिस्कस करनी है और मुझे लगता है कि आज का जो सेशन है ये पूरे साल के <clears throat> सारे सेशंस आप एक तरफ रख लीजिए और आज का सेशन आप एक तरफ रख लीजिए, इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये सेशन होने वाला है। आज के डेढ़ साल पहले हमारी कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो मेरे पास में आके रोते थे क्योंकि वो कंपनी छोड़ कर जा रहे थे। रीज़न ये है कि लॉकडाउन की वजह से हालात इतने ख़राब थे कि हम उन्हें सैलरीज भी पे नहीं कर सकते थे और एट द एंड शाम को मैं रोता था। मेरे पेरेंट्स मुझसे पूछते थे कि क्या हुआ तुम्हारे साथ में, क्या हो रहा है। और मेरे लैंडलॉर्ड जिस बिल्डिंग में हम लोग काम करते हैं वो अक्सर मुझसे रिपोर्टिंग लिया करते थे कि हमारा किराया कब तक आएगा। ज़िंदगी में हर एक इंसान के साथ में टफ सिचुएशंस आती है और उस स्ट्रेस का शिकार हो जाता है। उस वक्त मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार एक साइकियाट्रिस्ट के पास में गया और उन्होंने मुझे कहा कि Abhimanyu that you are suffering from stress and anxiety. और लिटरली मैं आपको बताऊं, उस वक्त मुझे एंग्जाइटी भी होती थी, घबराहट होती थी, सांस लेने में दिक्कत होती थी, एसिडिटी का मुझे बहुत दिक्कत था, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़, उसकी वजह से मुझे इसोफेजियल अल्सरेशन भी हो गए थे और मुझे हाई ब्लड प्रेशर रहता था बिकॉज आई हैड ड्रीम्स। मेरे कुछ सपने थे जो मैं पूरे करना चाहता था, क्योंकि मेरा एक परिवार नहीं है, हमारे जितने भी एम्प्लॉयज़ थे, जितने भी साथी थे, उनके परिवार भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेरे से और हमारी टीम से कनेक्टेड थे। ज़िंदगी में वो दौर ऐसा था, मुझे याद नहीं है, हर अल्टरनेट डे पर, हर आए दिन मैं रोता था। और मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो साइकेट्रिस्ट ने मुझे ड्रग लिखी थी, मैं फील कर रहा था उस वक्त कि यार मैं लोगों से बात करता हूँ, मैं स्टूडेंट्स का काउंसलर हूँ, मैं स्टूडेंट की काउंसलिंग करता हूँ और मेरे खुद के हालात ऐसे हैं, मैं क्या कर पाऊँगा अपनी ज़िंदगी में। आपको पता है एक बात, आज स्ट्रेस, एंजाइटी मुझे छू भी नहीं सकती। मैंने अपनी ज़िंदगी में लगभग हर एक चीज़ झेली है, हर एक चीज़ फेस की है, और मैं मेरी बात नहीं कर रहा हूँ। हर एक इंसान जो अपनी ज़िंदगी में अपने सपनों के लिए लड़ता है, अपने पेरेंट्स की इच्छाओं के लिए मेहनत करता है, अपने आसपास के लोगों के लिए कुछ अच्छा करने के लिए प्रयास करता है, उसकी ज़िंदगी में स्ट्रेस आना जायज़ है। एक बार समझते हैं, मतलब मैं आपको सच बता रहा हूँ, मुझे लगता नहीं कि मैं अपनी ज़िंदगी में अब कभी स्ट्रेस्ड हो सकता हूँ, मुझे या मेरे आसपास भी एंग्जाइटी या स्ट्रेस जैसी चीज़ आ सकती है। मैं उसके लिए 200% श्योर हूँ। और वही चीज़ जो मुझे फील हुई, जो मुझे रियलाइज़ हुई, वो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि स्ट्रेस बहुत छोटा भाई है, उसकी बड़ी बहन है एंग्जाइटी, उसका सबसे बड़ा भाई है डिप्रेशन, और एट द एंड आपके पास में आते हैं सुसाइडल थॉट्स। और मैं देखता हूं कोटा में हर साल, चाहे आप कोटा देख लीजिए, चाहे आप जो भी बच्चा इन एग्जाम्स की तैयारी करता है, मैं हर साल कोई ना कोई न्यूज़ सुनता हूँ, वो स्ट्रेस में है, वो डिप्रेशन में है, उसकी ज़िंदगी में ज़माने भर की समस्याएं। मैं तो <clears throat> एक बार इवन ये आर्टिकल भी पढ़ा कि एक बच्चे ने जो NEET एग्ज़ाम की तैयारी कर रही थी, उसने सुसाइडल मतलब सुसाइड करने से पहले एक लेटर लिखा अपने पेरेंट्स को कि पापा मैं इस जन्म doctor नहीं बन पाऊंगी, हो सका तो अगले जन्म कोशिश करूंगी। मुझे लगता नहीं कि अगले जन्म जैसा कुछ होता है। और जब आप स्ट्रेस को मैनेज नहीं कर पाते हैं, तब वो फिर ज़माने भर की शायरियाँ हम लोग कहते हैं कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती डूबी वहाँ जहाँ पानी कम था। या फिर हम लोग ये कहते हैं कि हमें हमारी ज़िंदगी में जो भी हमदर्द मिला उसने सिर्फ हमें दर्द दिया। तो ये कई बातें होती हैं। स्ट्रेस के ऊपर बात करते हैं। स्ट्रेस होता क्या है ये समझना बहुत ज़रूरी है। कब होता है, क्या इसका सॉल्यूशन है, मैं हर चीज़ को डिटेल्ड फॉर्मेट में आज आपको बताने वाला हूं। और मैं लिटरली कह रहा हूं, सिर्फ आप ही नहीं, आपके आसपास हो सकता है कि वो आपके पेरेंट्स भी हो या आपके भाई बहन भी हो, हो सकता है कि वो इस इशू से सफ़र करते होंगे अपनी ज़िंदगी में। मैं आपको सॉल्यूशन बता रहा हूं और मैं गारंटी के साथ में कह रहा हूं कि आपको अपनी लाइफ में स्ट्रेस जैसा वर्ड फील होना बंद हो जाएगा। आपको अपनी ज़िंदगी में कभी किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपनी लाइफ में कभी ब्लड प्रेशर medicine लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कभी ब्लड शुगर medicine लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, because they all are the by product of the stress. तो स्ट्रेस होता किसको है? स्ट्रेस होता है उसको those who have dreams, those who have dreams, जिनके सपने हैं।
हम्म? जिनके जिंदगी में सपने हैं उन्हें स्ट्रेस होना आम बात है। जो चाहते हैं कि हम हमारी लाइफ में कुछ हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए stress is very normal thing. अग आप में से कोई सा भी स्टूडेंट होगा जिसका अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करने का एक जज्बा है, जुनून है, इच्छा है, स्ट्रेस होना जायज। दूसरा, स्ट्रेस किसको होता है? जिसके शरीर में, जिसके शरीर में ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की कमी है, है ना, या फिर हम लोग कह सकते हैं someone who is oxygen and nutrient deficient, उसको स्ट्रेस होता है। और तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट, सबसे बड़ा पॉइंट, स्ट्रेस किसको होता है? वो doesn't know how to manage stress. मैंने अपनी जिंदगी में स्ट्रेस झेला और इतना भयंकर झेला कि इतनी यंग एज में जब मैं गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज के लिए, एसिडिटी के लिए, जो एक अल्सरेशन का रीज़न हो गई थी, जब मैं गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के पास में गया तो उन्होंने मुझे ये कहा कि अभिमन्यु, जिस एज में तुम हो और जिस एज में तुम्हें इश्यू हो रहा है, it's very dangerous, it's purely because of, purely because of stress. मुझे लगता है कि ये गैस्ट्रिक इश्यू नहीं है, ये मेंटल इश्यू है। खैर, स्ट्रेस का रीजन हमारे पास में ये है, he would doesn't know how to manage it. देखिए, स्ट्रेस सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स को नहीं होता है। हम ये नहीं कह सकते कि स्ट्रेस सिर्फ, अ, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ही होता है या जिंदा लोगों को, इंसानों को ही होता है। नॉन लिविंग चीज़ों को भी स्ट्रेस होता है, वो भी ब्रेक डाउन होती है। आप किसी भी एक गाड़ी को, किसी भी गाड़ी को लंबे टाइम तक चलाएँगे तो उसका इंजन भी जवाब दे जाएगा, उसका इंजन भी हीटअप हो जाएगा, उसका रेडिएटर भी उसके इंजन को कूल डाउन नहीं कर पाएगा, है ना। तो स्ट्रेस नॉन लिविंग चीज़ों को भी होता है। Even non living things face stress, they also face the breakdowns, they face breakdowns.
लेकिन मैं, देखिए, अगर आपके सपने हैं, आपके ड्रीम्स हैं, आपको स्ट्रेस आएगा, लेकिन उसके बाद में अगर आप ये कहें कि <clears throat> मालूम ना था कुछ ऐसा भी होगा, मौत की ख्वाहिश होगी और जीना भी पड़ेगा, मैं ये नहीं चाहता हूं कि आप कल को ऐसी बातें करने लगें, क्योंकि आज स्ट्रेस है, आज स्ट्रेस है, कल वो एंजाइटी बनेगी, कल वो, मैं तीनों में मतलब जो चीज़ें वर्ड यूज़ कर रहा हूं उनका मतलब समझाऊंगा आपको, और कैसे दूर रह सकते हैं, आज के लिए नहीं, जिंदगी भर के लिए, कैसे एक सुपर एफिशिएंट ह्यूमन बीइंग बन सकते हैं आप। क्योंकि याद रखिए, जो स्ट्रेस को मैनेज करता है, जो शांत रहता है, असली खिलाड़ी वही होता है। क्योंकि इस दुनिया के युद्ध में सबसे तेज तलवार वही चलाता है जो शांत रह पाता है। आप अपने एग्जाम में पेन रूपी तलवार को एफिशिएंटली तभी चला पाएंगे जब आप यहां से शांत हो। तो आज जो स्ट्रेस है, कल वो एंजाइटी बनेगा, फिर वो डिप्रेशन बनेगा, फिर वो सुसाइडल थॉट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। आप जिंदा इंसान होने के बावजूद एक चलती फिरती लाश होंगे जो अपने ब्रेन के नेगेटिव थॉट्स से कंट्रोल हो रहा है, जिसका खुद के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं है। हम्म? समझिए कि कैसे ये चीजें प्रोसीड करती है। स्ट्रेस का मतलब क्या है? स्ट्रेस का मतलब ये है that you are not 100% efficient on day to day activities और ऑन डेली बेसिस। आप अपनी जिंदगी में जो भी एक्टिविटीज करते हैं, जो भी एक्टिविटीज करते हैं डेली बेसिस पर, आप पूरी एफिशिएंसी के साथ में उसे एग्जीक्यूट नहीं कर सकते हैं। That is stress. Anxiety का मतलब क्या है? एंजाइटी का मतलब क्या है कि आप क्रूशियल इवेंट्स पर, मान लीजिए आपका कोई टेस्ट है या आपका कोई एग्जाम है, हाँ, तो क्रूशियल इवेंट्स पर जो भी आपके पास नॉलेज थी, जो भी आपके पास में ज्ञान था, जो भी आ, आपने तैयारी की थी, आप उसे एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे। घबराहट, बेचैनी, पसीना, हो क्या रहा है, सांस नहीं आ रहा, ये होना स्टार्ट हो जाता है अगर इसे मैनेज नहीं किया जाए तो। अब आप सोचिए, पहले आप परेशान थे, आप डे टू डे बेसिस पर अच्छे से काम नहीं कर पा रहे थे। आपने जमाने भर की तैयारी करी, मेहनत करी, लेकिन आप स्ट्रेस्ड होकर तैयारी कर रहे थे। एग्जाम वाले दिन क्या हुआ, आपको एंग्जाइटी होना स्टार्ट हो गई। हाँ, तो आप उस दिन उस लेवल की परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। किस दिन? क्रूशियल इवेंट वाले दिन। जो परफॉर्मेंस की आपसे उम्मीद थी वो परफॉर्मेंस आप नहीं दे पाए ऑन द डे जिस दिन आपको देनी थी। उससे क्या होगा, जब परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे तो धीरे धीरे वो लैक ऑफ परफॉर्मेंस वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? डिप्रेशन में। बात समझ रहे हैं आप लोग कि जब मैंने तैयारी करी, हालांकि मैं स्ट्रेस था, ठीक है, लेकिन मैं उसको एट द एंड रिजल्ट में कन्वर्ट नहीं कर पाया, तो मुझे अब डिप्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। और डिप्रेशन से आप लंबे टाइम तक लड़ेंगे तो एट द एंड आपके पास ये आएंगे और फिर लाइफ एंड। मतलब यहां पर बेसिकली चार पांच चीजें हैं। स्ट्रेस है, हर दिन आप फील करते हैं परेशान हैं, एंग्जाइटी होगी, अब टेस्ट में परफॉर्मेंस नहीं आ रही है, एग्जाम वाले दिन परफॉर्मेंस नहीं आ रही है, परफॉर्मेंस नहीं आ रही तो रिजल्ट भी नहीं आएगा, डिप्रेशन आ गया, जब रिजल्ट नहीं आएगा तो डिप्रेशन लंबे टाइम तक रहा, सुसाइडल थॉट्स आ गए, लाइफ एंड। ये day to day, day to day activities आपको नहीं करने देगा, ये क्रूशियल एक्टिविटीज आपको नहीं करने देगा, और ये लाइफ को, आपकी जिंदगी को हैंडीकैप बनाएगा, ये हैंडीकैप्ड लाइफ। और उसके बाद में आप सुसाइडल थॉट्स में चले जाते हैं, एंड your life. Basically stress जो है ना, वो हमारे पास में दो टाइप का। अब मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछूंगा अभी, मैं देखता हूं कितने लोग उसका जवाब दे पाते हैं। स्ट्रेस हमारे पास में दो टाइप का है, एक फिजिकल स्ट्रेस है और दूसरा मेंटल स्ट्रेस। हमें जिस मुद्दे पर चर्चा करनी है वो मुद्दा है मेंटल स्ट्रेस का। मैंने आपको कई बातें बताई अभी कि मालूम ना था कुछ ऐसा भी होगा, मौत की ख्वाहिश होगी और जीना भी पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि आप अपनी लाइफ में एक वर्ल्ड क्लास स्टूडेंट की तरफ परफॉर्म करें, ना कि एक शायर की तरह अपनी ज़िंदगी जिएं जिसे अपनी लाइफ से कोई उम्मीद नहीं है। हमारे पास में दो टाइप के स्ट्रेस हैं, फिजिकल स्ट्रेस और मेंटल स्ट्रेस। फिजिकल स्ट्रेस क्या है? जब आप फिजिकली ज़्यादा एक्टिव हैं in compare to mentally, when you are physically more active.
तो आपकी बॉडी ज़्यादा एक्टिव होगी, वो ज़्यादा एग्जॉस्ट होगी। ये फिलहाल हमारे किसी काम का नहीं है। हाँ, फिजिकल स्ट्रेस थोड़ा बहुत आपको भी होता है कि आप लंबे टाइम तक चेयर पर बैठे हैं, तैयारी कर रहे हैं, आइज़ में पेन हो सकता है, बॉडी पेन हो सकता है, मसल पेन हो सकता है, but that is pretty negligible. जो मेन स्ट्रेस हमारी लाइफ में है दैट इज मेंटल स्ट्रेस। ये कब होता है? जब आप मेंटली ज़्यादा एक्टिव हैं इन कंपेयर टू फिजिकली, और हमें इसी के बारे में विचार करना है आज। When you are mentally more active, you are mentally more occupied than physically, तब हम लोग कहते हैं that we have the mental stress, और हमें इसी मुद्दे पर चर्चा करनी है आज। तो मैं आपको बता रहा हूं कि स्ट्रेस उन लोगों को होगा जिनके सपने हैं या जिनकी बॉडी में ऑक्सीजन या न्यूट्रिएंट्स की कमी है या जिनको ये पता ही नहीं है कि हमें स्ट्रेस कैसे मैनेज करना है। आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग बात बता दूं, आपको पता है कि हमारी बॉडी के 90%, not 90% but 70%, 70 to 75% जो टॉक्सिन्स है उन्हें कौन बाहर निकालता है? क्या आप मुझे इसका आंसर दे सकते हैं? 70 टू 75% जो हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स है उनको कौन बाहर निकालता है? अब आप में से ज़्यादातर लोग पता है इसका क्या जवाब देंगे? ज़्यादातर लोगों का जवाब होगा कि सर किडनी या लीवर, ये दोनों ही एक डिटॉक्स करता है, एक बाहर निकाल देता है। बट इन रियल जो इसका आंसर है वो है हमारे लंग्स। लंग्स हमारे जो हैं वो सबसे बड़े एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। आपके पास में आप ब्रीदिंग करते हैं, हाँ, ऑक्सीजन जाता है, CO2 आता है, लगातार आप कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे होते हैं, लगातार आप CO2 बाहर निकाल रहे होते हैं ना। Lungs, lungs, lungs are the, lungs are real detoxifier, detoxifier. चाहे वो डिटॉक्सिफिकेशन सब्सटेंस का हो, सब्सटेंसेस का हो, या फिर नेगेटिव थॉट्स का हो, it's all depends on lungs.
कॉन्सेप्ट समझिएगा। स्ट्रेस हर उसको होता है जिसके पास सपने हैं, जिसकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स नहीं है, या फिर जिसको पता नहीं कि स्ट्रेस मैनेज कैसे होता है। और जिसको स्ट्रेस मैनेज करना आ गया उसको एफिशिएंट रहना भी आ गया। ये मेरी गारंटी है। जिसको स्ट्रेस मैनेज करना आ गया उसको पता है कि मैं एफिशिएंट कैसे रह सकता हूं। सुपर एफिशिएंट अगर आप बनना चाहते हैं तो you must know how to manage stress. Stress एक दिन एंग्जाइटी में कन्वर्ट हो जाएगा। आपने बहुत तैयारी करी, बहुत आप ज़बरदस्त तरीके से पढ़ के गए, लेकिन एग्जाम में जाकर आपने सब कुछ कबाड़ा कर दिया। क्यों? क्योंकि आपको लंबे टाइम तक स्ट्रेस रहा, वो एंग्जाइटी में कन्वर्ट हो गया, और एंग्जाइटी कभी आपको परफॉर्मेंस नहीं देने देगी। फिर वो हो सकता है तो परफॉर्मेंस नहीं आएगी तो रिजल्ट नहीं आएगा, रिजल्ट नहीं आएगा तो एक दिन आप डिप्रेशन में चले जाएंगे, डिप्रेशन में जाएंगे तो क्या हो जाएगा, सुसाइडल थॉट्स आएंगे, हो सकता है आप अपनी ज़िंदगी को एंड कर लें। लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ that gonna make you a legend. मैं जो आज आपको सिखाने वाला हूँ वो आपको एक लेजेंड बनाएगा, एंड दैट्स फॉर श्योर। ये मेरी गारंटी है, क्योंकि मैंने स्ट्रेस को झेला है, मैंने डिप्रेशन को झेला है, I have faced that. और मैं आज ये बात छाती ठोक के कह सकता हूं कि दुनिया में कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसकी वजह से मैं स्ट्रेस में जा सकता हूं, मैं डिप्रेशन में जा सकता हूं, या मैं साइकेट्रिस्ट के पास में जाऊंगा। I am always extremely happy and very cheerful, very cheerful nowadays, because I have known कि चक्कर क्या है। समझिए, समझिए, मैं वो तरीके नहीं बताने वाला हूं आपको जो आप गूगल कर सकते हैं या किताब से पढ़ के देख सकते हैं या किसी से बात करके पता लगा सकते हैं। मैं आपको वो बता रहा हूं जो मैं करता हूं, या जो मैंने किया है, जो मैंने अप्लाई किया है, मैं सिर्फ उसकी बात करने वाला हूं आपसे। तो Stress Management, पहले के टाइम में लोग ये कहते थे the time management is life management, money management is life management, relation management is life management. But मैं आपको लिटरली कह रहा हूं, ये सब चीजें एक तरफ है, टाइम हो, रिलेशन हो, मनी हो, सब एक तरफ है। Stress is the real killer, stress is the new smoking, stress is the new drug, stress can do something जो आपको जिंदगी में सोचा भी नहीं होगा कि हमारे साथ में ये हो सकता है। खैर, आप यहां देखिए, Stress Management का सबसे इफेक्टिव तरीका है कि आप एक्टिव ब्रीदिंग में आ जाएं। एक्टिव ब्रीदिंग, मैंने आपको बताया कि स्ट्रेस मेरे पास में दो टाइप के हैं, एक फिजिकल है, एक मेंटल है। When you are mentally more active than physically, आपको मेंटल स्ट्रेस होगा। आप फिजिकली ज़्यादा एक्टिव हैं, आप लेबरियस काम करते हैं, लेबर वर्क करते हैं, जो आप नहीं करते हैं, ऑब्वियसली बात है, यू आर स्टूडेंट्स। तो mental stress when you are mentally more active, हाँ, रीजन मैंने आपको बता दिया कि स्ट्रेस आपको किस केस में हो सकता है। अब मैं आपको मेडिटेशन और ये चीज़ें नहीं समझाने वाला हूँ भाई, मेडिटेशन से स्ट्रेस दूर होता है, I don't know about that, और मैंने वो ट्राई भी नहीं किया और मेरे लिए वो बस की बात भी नहीं है, क्योंकि इतने इमेच्योर लोग हैं हम लोग that we can't do that. खैर, और जो कर पाए वो अच्छी बात है भाई, बधाई हो उन सभी को। एक्टिव ब्रीदिंग, हर दिन जब मैं सुबह उठता हूं, मैं ग्राउंड में जाता हूं, वहां थोड़ी बहुत दो चार पांच पेड़ होते हैं, उनके बीच में वॉक करता हूं। वॉक अब नॉर्मल वॉक नहीं करता हूं, मैं क्या करता हूं कि अपनी सांस को खींचता हूं, सांस, सांसों नहीं, सांस मतलब ब्रीदिंग, ठीक है। पांच कदम चलता हूं, छोड़ देता हूं, फिर अगले तीन कदम नॉर्मली चलता हूं, फिर नॉर्मली तीन कदम चलने के बाद पांच कदम सांस खींच के चलता हूं, फिर अगले तीन कदम नॉर्मली चलता हूं। मतलब पांच कदम, तीन कदम, पांच कदम। अब मैं आपको यह नहीं कह रहा हूं कि आपको यही कलाकारी करनी है, जो मैं कर रहा हूं उसे देखिए। एक्टिव ब्रीदिंग, जो मेरा नॉर्मल प्रोसेस चल रहा है ब्रीदिंग का, उससे मैं थोड़ा साइड में आ गया हूं, मैं एक्टिवली कर रहा हूं ये काम। सांस को अंदर खींचा, पांच कदम चला, छोड़ दिया, अब तीन कदम चला, नॉर्मल ब्रीदिंग चल रही है, तीन कदम पूरे हो गए, फिर से खींचा, पांच कदम चला। दूसरा मैं क्या काम करता हूं, alternate nostril breathing, alternate nostril breathing. और आपको अपनी जिंदगी में कैसे यूज लेना है वो समझ लीजिएगा एक बार, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं क्यों कर रहा हूं मैं उसका रीजन बता देता हूं आपको। हमारे शरीर में जब भी ऑक्सीजन का लेवल ड्रॉप होगा, स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज होना स्टार्ट हो जाएंगे। ऑक्सीजन का लेवल ड्रॉप होगा, आपकी हार्ट रेट बढ़ेगी, क्योंकि ऑक्सीजन सेल्स तक पहुंचाने के लिए अब आपका हार्ट ज्यादा कोशिश करेगा, ज्यादा एफर्ट लगाएगा, तो वो बीपी को इंक्रीज कर देगा। ब्लड प्रेशर आपका इंक्रीज हो गया, हो सकता है फिर वो आर्टरीज को डैमेज कर दे, आगे जाके हार्ट अटैक हो जाएगा। ऑक्सीजन कम हो गया, आपका ब्रेन जो है उसको बहुत ऑक्सीजन चाहिए, बहुत ज्यादा, आपकी बॉडी में ऑक्सीजन कम हो गया, ऑक्सीजन कम हो गया। तो ब्रेन अब बॉडी को इस तरीके से चलाता है कि ऐसे ऐसे हार्मोन्स रिलीज करता है जो उस वक्त रिलीज होते हैं जब आप इमरजेंसी में होते हैं, और सारे अच्छे हार्मोन्स को रिलीज करना बंद कर देता है हमारा ब्रेन। अल्टरनेट नॉस्ट्रल ब्रीदिंग में क्या होता है कि आप एक नाक से, जिसे हिंदी में कहते हैं अनुलोम विलोम, ये दोनों एक्टिव ब्रीदिंग के पार्ट हैं। आप एक नाक से खींचेंगे, जिससे छोड़ा उसी से खींचेंगे, दूसरे से रिलीज कर देंगे। आपको ये काम कब करना है? आपको करना है ये काम इन एवरी आवर, हर एक घंटे में। आपने मान लीजिए 45 मिनट 50 मिनट पढ़ाई की, अब 10 मिनट जो है ना आप खुद को दीजिए। आपने 45 मिनट या 50 मिनट, 50 मिनट मान लेते हैं, आपने सपनों को दिए, अपनी ज़िंदगी को बनाने पर दिए, अपने माँ बाप के सपनों पर दिए, अब वो 10 मिनट खुद को दीजिए। कुर्सी से खड़े हो जाइए। इसमें से कोई सा एक तरीका अगर जो आपको अच्छा लगे वो आप ट्राई करिए। मुझे ये बहुत ज़बरदस्त लगता है, जस्ट अमेजिंग। 5 मिनट तक ये काम करिए, एक बार नहीं करना है, हर दिन करना है, सिर्फ हर दिन नहीं करना है, हर घंटे करना है। अगर आपकी आईज कमज़ोर है, आईज स्ट्रांग हो जाएगी, आईज मजबूत हो जाएगी। हेडेक होता है, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, परफॉर्मेंस नहीं आती है, हर घंटे 5 मिनट या 10 मिनट आप खुद के लिए इसको निकालिए। हर घंटे करना है। टेबल से उठ गए, ये काम कर लिए, ये काम हो गया। हो सकता है कि आपने इसको 5 मिनट दिए या 7 मिनट दिए। अगर आप 6 घंटे रोज पढ़ते हैं तो आप 30 मिनट या 35 मिनट अपनी जिंदगी में ये काम रोज कर रहे होंगे, रोज। और हर वक्त आपकी बॉडी में highest level of oxygen maintain होगा। उससे क्या होगा? आपकी बॉडी डिटॉक्स होती रहेगी, आपकी स्किन पे चमक आ जाएगी, रेडिएंट स्किन आपकी होगी, आपको stress, anxiety, depression, headache, eyes pain नहीं होगा, आपका स्टेमिना ड्रास्टिकली बढ़ जाएगा और आप खुश रहकर अच्छे मिजाज के साथ में प्रसन्न रहकर तैयारी कर पाएंगे। सबसे बड़ी बात, जिंदगी में कभी आपको ब्लड प्रेशर की medicine लेने की जरूरत नहीं है। कभी आपको जिंदगी में, आपके पेरेंट्स के लिए भी ये बात बता रहा हूं, आप भी उन्हें समझाइएगा, जिंदगी में कभी आपको किसी साइकेट्रिस्ट के पास जाने की जरूरत नहीं है। दूसरा काम आपको क्या करना है, एक गिलास पानी पी लो और थोड़ा सा कुछ खा लो, थोड़ा सा कुछ खा लो। देखो, एक बात समझ लो, समझ लो, stress management is not about pills. ऐसा नहीं है कि हमने मार्केट गए, एक चमत्कारिक दवाई ले ली, लिया, स्ट्रेस गया। No, stress management is becoming more efficient. जो आपकी एफिशिएंसी है अचीविंग योर 100% और मैक्सिमाइजिंग, अब मेरे वर्ड पे गौर करिएगा आप लोग, जो मैं वर्ड कह रहा हूं, maximising your genetic potential, maximising your, जो आपके जीन में जो आपको मिला है, जो भी आपके जीन में मिला है उसको मैक्सिमाइज करना, that is the goal of stress management. Stress management is not about surviving, it's not about surviving. जिंदा रहना नहीं है Stress Management का मतलब, नो, इट्स अबाउट स्ट्राइविंग कि आप दुनिया में जाके धमाके करें, दुनिया में जाके वो काम करें जिससे आपको ही नहीं आपके आसपास वाले लोग सोचें कि यार ऐसा काम कोई कैसे कर सकता है। Stress management is not about surviving, it's striving कि आपने कुछ ऐसा कर दिया कि वाओ, अमेजिंग, अनबिलीवेबल। ऐसी परफॉर्मेंस के लिए ये चीज चाहिए और ऐसी परफॉर्मेंस के लिए ऑक्सीजन चाहिए, क्योंकि जब ऑक्सीजन होगा एंडोर्फिन्स, सीरोटोनिन्स, डोपामाइन्स, इनकी नदियां बहती हैं। बॉस अगर इनकी मतलब इंजेक्शन नहीं लगवाने इनके, अगर इनकी नदियां बहानी है तो we need oxygen, proper oxygen, we need nutrients. हमें, हमने कुछ खा लिया एंड वी नीड वाटर, हमें पानी चाहिए। और इस दौरान आप एक काम कर सकते हैं, रिमेंबर योर गोल्स। जो सपने आपको पहले स्ट्रेस दे रहे थे क्योंकि आप कमजोर थे, आप एफिशिएंट नहीं थे, आप पावरफुल नहीं थे, वो आपको स्ट्रेस दे रहे थे क्योंकि आप कुछ कर नहीं रहे थे अपने शरीर के लिए, उसे ताकतवर बनाने के लिए, तो आपको सपने स्ट्रेस दे रहे थे। अब जब आप ये सब करेंगे, उसके बाद जब आप अपने ड्रीम्स याद करेंगे, अपने सपने याद करेंगे, तो पता है क्या होगा? यही सपने आपको ताकत देंगे, यही सपने आपको लड़ने की हिम्मत देंगे, यही सपने आपको जुनूनी बनाएंगे, क्योंकि अब आप मेंटली और फिजिकली जीतने को तैयार हैं।
इतना काम हो गया। दिन के आखिर में आपने पूरे दिन जो भी पढ़ाई की, जैसे पढ़ाई की, दिन के आखिर में अपने किसी एक दोस्त से बात करिए। टॉक टू योर फ्रेंड. किसी ऐसे दोस्त से बात करिए जो आपका कॉम्पिटिटर है, किसी ऐसे दोस्त से बात करिए जो आपको मोटिवेट करता है, किसी ऐसे दोस्त से बात करिए जो आपको कुछ समझा सकता है, और ऐसे दोस्त से बात करिए जो आपको ये बताए कि उसने आज पूरे दिन क्या किया, क्या क्या पढ़ा और आपने क्या किया, वो आप उसको बताइए। अगर आपका कोई ऐसा दोस्त नहीं है, अपने पेरेंट्स को बताइए, माँ बाप से जाकर बात करिए, उन्हें बताइए, या अपने किसी टीचर को बताइए, बट बताइए। हर एक दिन नहीं हो पाता है, हर एक हफ्ते बताइए। कम्युनिकेशन, ये स्ट्रेस को मैनेज करने का एक और इफेक्टिव तरीका है, लेकिन सबसे जबरदस्त तरीका है ऑक्सीजन। जिस इंसान के शरीर में ऑक्सीजन है वो कभी बुढ़ा नहीं होगा, उसकी स्किन चमकती रहेगी, उसको डिप्रेशन नहीं हो सकता, एंग्जाइटी, स्ट्रेस, वरी नहीं हो सकता, सुसाइडल थॉट्स नहीं आ सकते, और वो सबसे तेज तलवार चलाएगा, वो सबसे जबरदस्त परफॉर्मेंस देगा, ये मेरी गारंटी है। उसके बाद में आप कभी ये नहीं कहेंगे कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती डूबी वहां जहाँ पानी कम था। आपकी कश्ती को डुबा ही नहीं सकता बॉस, क्योंकि आपके पास उस वक्त कश्ती नहीं होगी, एक जहाज होगा, और उस जहाज के सामने कोई टिक नहीं पाएगा। क्योंकि जब आपकी बॉडी में ऑक्सीजन होगा, आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स होंगे, आपकी बॉडी में वाटर होगा, तो आप एक सुपर एफिशिएंट ह्यूमन बीइंग होंगे जो किसी भी चैलेंज को एक्सेप्ट करके तहस नहस कर सकता है। And this is my promise to you. अपने दोस्त से बात करिए कि भाई मैंने आज क्या किया, आज मैंने कितनी पढ़ाई करी, और अपने जो भी, जो भी आपने गोल्स बनाए हैं, जो भी आपका टाइम टेबल था, जो भी आपका शेड्यूल था, जस्ट स्टिक टू दैट। मतलब मैं लोगों को देखता हूं, टाइम टेबल बना लिया, क्या बनाया, आज से 18 घंटे पढ़ेंगे, एक दिन पढ़ते हैं, फिर अगले 2 दिन तक सोते हैं, उसके बाद पता ही नहीं कि टाइम टेबल गया कहां। मैं आपसे कह रहा हूं कि स्टिक टू योर शेड्यूल, उसका मतलब यह है stick to your schedule is also a way to manage the stress. Schedule से स्टिक करने का मतलब यह है कि भाई मैं अगर 6 घंटे पढ़ता हूं, मैं अगर 7 घंटे पढ़ता हूं, मैं अगर 8 घंटे पढ़ता हूं, मान लो मैं किस दिन नहीं पढ़ पाया, नहीं पढ़ पाया, हो सकता है बहुत बार ऐसे इंसिडेंट होते हैं हमारी जिंदगी में, नहीं पढ़ पाते हैं, एक काम करो 15 मिनट ही पढ़ लो भाई, लेकिन पढ़ो। अगर आपको जिंदगी में कंपाउंडिंग, कंपाउंडिंग नाम सुना है आपने, चक्रवृद्धि ब्याज, compound interest, compounding, eighth wonder बोला उसको आइंस्टाइन ने। कंपाउंडिंग का आपको जिंदगी में अगर फायदा लेना है, आपको कंपाउंडिंग का चमत्कार देखना है, आपको कंपाउंडिंग का मिरेकल देखना है, तो आपको कभी भी चीजें स्किप नहीं करनी। आप चाहे 10 मिनट ही क्यों ना पढ़ें, लेकिन आप पढ़ें। This is how you can see the miracle of compounding, कि कैसे काम करता है, कैसे आपकी जिंदगी में बदलाव आ रहा है। And this is also help to manage the stress. सपने पालिए ना, सपने पालेंगे ना तो स्ट्रेस आएगा। सपने पूरे उसी के होंगे जो सपने पालता है, नहीं, सपने पूरे उसी के होंगे जो सपने पालता है, फिर स्ट्रेस जो पलेगा साथ में उसे खत्म कर पाता है। क्योंकि पता है क्या होता है, लोग सपने पालते हैं, स्ट्रेस आता है, झेल नहीं पाते, शोक पाल लेते हैं, खत्म हो जाते हैं। मैं आपको बता रहा हूं किस साइकिल को दुनिया फॉलो करती है, मैं आपको वो समझा रहा हूं। दुनिया क्या करती है? सपने, ड्रीम्स। महान बनना है, आईएएस बनना है, doctor बनना है, AIIMS से पास करना है, IIT बॉम्बे से पास करूंगा, हिंदुस्तान को वर्ल्ड लेवल पे लेके जाऊंगा, कुछ ऐसा करूंगा जिससे हिंदुस्तान का नाम हो, पेरेंट्स का नाम हो, कुछ ऐसा करूंगा कि मेरे फैमिली मुझे सब सैल्यूट करें। सपने पालते हैं। पता क्या होता है? सपने लाते हैं स्ट्रेस। बॉस, ये सपनों की सबसे बड़ी खासियत है। जहां सपना होगा ना, जहां सपना होगा वहां स्ट्रेस होगा। सपना आया मतलब स्ट्रेस आया। अब पता क्या होता है, लोगों को यह नहीं पता कि इसे मैनेज कैसे करना है, इसको मैनेज कैसे करना है, कैसे। उनको ये नहीं पता कि स्ट्रेस इसलिए आया कि बॉडी में ऑक्सीजन कम है, स्ट्रेस इसलिए आया क्योंकि वो पैसिव ब्रीदिंग कर रहे हैं, वो एक्टिव ब्रीदिंग नहीं कर रहे हैं, वो स्ट्रांगली ब्रीदिंग नहीं कर रहे हैं, उनकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स नहीं है, वो हाइड्रेटेड नहीं है, इसलिए स्ट्रेस आया। पता है वो क्या करते हैं? <clears throat> शॉर्टकट ढूंढते हैं सर, शॉर्टकट, और पालते हैं शोक, शोक पालते हैं। और उसके बाद में कहते हैं कि शौक बड़ी चीज है साहब। क्या करते हैं? नशा, सिगरेट, दारू, गांजा, या तो ये करते हैं।
या फिर मैनेज नहीं कर पाएंगे, एंजाइटी, डिप्रेशन, medicine लेते हैं, medicine. सपने, स्ट्रेस आएगा, मैनेज कैसे करें पता नहीं होगा, तो दो रास्ते जाएंगे, एंजाइटी, डिप्रेशन, सुसाइडल थॉट्स, खत्म। कुछ ज़्यादा और स्मार्ट होंगे, शौक पाल लेंगे, मित्र मंडली बन जाएगी उनकी, दो चार दोस्त बन गए, कहीं बाहर गए, हॉस्टल में रहते हैं, दो चार पांच दोस्त बन गए, क्या किया, आओ भाई सिगरेट लाओ, छोटी छोटी हम्म छोटी से चालू किया, फिर बड़ी, हाँ गोल्डन कश, हम्म दारू पियेंगे, नशा करेंगे। और आजकल तो एक नया एडिक्शन और आ गया, शौक क्या पालेंगे, मोबाइल गेम्स का। ये दारू और सिगरेट के बाप हैं, कैसे समझाता हूं, सोशल मीडिया, क्योंकि उन्हें स्ट्रेस मैनेज करना नहीं आता। होता क्या है कि दारू और सिगरेट को इसलिए बुरा मानते हैं क्योंकि अगर आप उन्हें यूज करते हैं तो आपकी ज़िंदगी में से कुछ साल कम हो जाते हैं, आपके मरने की संभावनाएं बढ़ जाती है। आप जो नब्बे साल जी सकते थे अब आप साठ साल ही जिएंगे। मतलब आपने दारू सिगरेट पी के अपने तीस साल खराब कर दिए, डैमेज कर दिए। और कई लोग क्या कर रहे हैं मैं आपको बता रहा हूं, दारू सिगरेट से तो आखिर के तीस साल खराब होते हैं, जो शायद इतने ज़्यादा प्रोडक्टिव होते भी नहीं हैं। हाँ, होते भी नहीं है दारू सिगरेट से जो साल खराब होते हैं उतने प्रोडक्टिव होते भी नहीं कि साठ के बाद आप मर गए। वो तीस साल जो आपके बुढ़ापे में करते वो नहीं करते। Now listen this, this mobile game, mobile games, social media, ये भाई शुरू के तीस साल खराब करते हैं, जब आप कुछ कर सकते थे, शुरू के तीस साल बर्बाद। दारू सिगरेट से आपका वो जीवन खराब हुआ, वो जिंदगी खराब हुई जब मैं कुछ कर सकता था। साठ के बाद वाली जिंदगी आपकी दारू सिगरेट के बाद में चली नहीं, आप साठ के होके मर गए, कोई दिक्कत नहीं, तीस में आप कुछ खास कर भी नहीं पाते। <laughs> लेकिन सोशल मीडिया, मोबाइल गेम्स लगे हुए हैं, पबजी, सब्जी किसकी बनी पता ही नहीं है, सोशल मीडिया, इंस्टा, मेरे फॉलोअर्स कहाँ हैं, कहाँ है मेरे फॉलोअर्स, फाइंड माई फॉलोअर्स। क्या करोगे भाई फॉलोअर्स का? जिंदगी में कुछ करोगे तब फॉलोअर्स की बात आएगी ना बॉस। कुछ किया ही नहीं है, किस बात के फॉलोअर्स? फॉलोअर्स की बात छोड़ो, अनसक्सेसफुल रहोगे ना, दोस्त भी काम नहीं आएंगे। ज़िंदगी में फील किया हूँ इसलिए बोल रहा हूँ। कुछ हुआ नहीं ना तुमसे ज़िंदगी में, तुम्हारे सगे भी पराये हो जाएंगे, फॉलोअर्स हो गए बाहर में। जहाँ सपने होंगे ना वहाँ स्ट्रेस होगा। लोग क्या करेंगे, मैनेज करना नहीं आता है, शॉर्टकट ढूंढेंगे। नशा, सिगरेट, दारू, ये सब क्या तरीके हैं पता है? ये सोशल मीडिया, मोबाइल गेम्स, दारू, सिगरेट, गांजा, ये सब रियल दुनिया से बाहर निकलने का रास्ता है कि आप रियल लाइफ को फेस नहीं कर सकते तो आप झूठी जिंदगी जियो। हाँ, बस अब पता ही नहीं है क्या चल रहा है आसपास। I am high, I don't know what is happening around me, I am high, I am disconnected with the real life. जब होश में आते हैं तो क्या कहते हैं? हमें वो हमदर्द मिला जिसने सिर्फ हमें दर्द दिया। ये क्या कहते हैं? हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती डूबी वहाँ जब पानी कम था। या फिर क्या कहते हैं? लौटा दो हमें वो बचपन, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। अरे असली जिंदगी में जीना सीखो सर, कोई नहीं लौटाएगा। जगजीत सिंह जी आके भी लौटा नहीं सकते तुम्हें। या फिर अच्छा, ये, ये बॉयज के साथ में ज्यादा है, ये जो सेक्शन राइट साइड में गया नाम है, ये मेल, ये मेल सोसाइटी है, ये मेल सोसाइटी है, ये फीमेल सोसाइटी है, ये फीमेल सोसाइटी ये इस तरफ आती है भाई। मेरा एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा हूं या मैं जेंडर बायस नहीं हो रहा हूं, मैं बता रहा हूं तुम्हें, ये फीमेल सोसाइटी है, वो आती है इस तरफ। एंग्जाइटी हुआ, डिप्रेशन हुआ, स्ट्रेस हुआ, medicine चालू। कहां गए थे? आलू का चालू बेटा कहां गए थे? बंदर की झोपड़ी में सो रहे थे। हाँ, साइकिट्रिस्ट के पास में गए थे, medicine लेते। जिस इंसान के दिमाग को medicine से कंट्रोल करना पड़ रहा हो, वो इंसान इस दुनिया में कुछ भी कंट्रोल नहीं कर सकता। जो खुद को कंट्रोल नहीं कर सकता वो अनकॉन्शियसली जिएगा, वो कुछ निहाल नहीं कर सकता अपनी जिंदगी में। ये मेरी गारंटी है। हाँ, समझिए, stress, stress is the real poison. मैं लिटरली आपको बता रहा हूं, असली जहर है ये। हो सकता है आपकी मेस, आप जहां भी रहते हो तैयारी करते हो, हो सकता है आप गरीब हैं, हो सकता है आपकी मेस में अच्छा खाना नहीं मिलता, अच्छी सब्जी नहीं है, रोटी नहीं है, उससे आप नहीं मरोगे, नहीं मरोगे उससे। ये आपको तहस नहस कर देगा, यूं यूं यूं, खत्म।
सपने पालोगे स्ट्रेस आएगा, ये मान के चलो। फिर आप लोग क्या बोलते हो? हाँ पहले पाल लिए सपने, स्ट्रेस आया गया, अब क्या बोलते हो? Give me some sunshine, give me some rays, give me another chance, I want to grow up again in whatever hell it is. If you have dreams now, you will have stress. Remember this. जहां सपने होंगे वहां स्ट्रेस आएगा सर। मेरे मालिक सुन रहे हो, जहां स्ट्रेस होगा वहां सपने होंगे, जहां सपने होंगे वहां स्ट्रेस होगा। ये तो रिवर्सिबल रिएक्शन है। सपने स्ट्रेस, स्ट्रेस सपने, सपने स्ट्रेस, मैनेज करना है, शॉर्टकट नहीं लेना है। शॉर्टकट में तो आप निपट जाओगे, सपने तो भाड़ में गए, खुद को निपटा लोगे, जिंदा नहीं रह पाओगे। How to manage it? I have told you, stress is not one second management. Every hour, हर एक घंटा, हर एक घंटा मैनेज होता है स्ट्रेस। दवाइयों से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है, काउंसलिंग से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है, सिगरेट पीने से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है, गांजा पीने से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है, सोशल मीडिया चलाने से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है, इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स से, फोटो के लाइक से स्ट्रेस मैनेज नहीं होता है। ये मैनेज होता है ऑक्सीजन से, न्यूट्रिएंट से, हाइड्रेशन से। तीन चीजें हैं, oxygen, food, hydration, active breathing. जिस इंसान को अपनी जिंदगी में सौ साल तक एक्टिव रहना है, जिसे अपनी जिंदगी में सौ साल, हंड्रेड ईयर्स एक्टिवली जीने हैं कि साला जिंदगी में जब से पैदा हुआ हूं तब से कुछ ना कुछ कर रहा हूं, रुका ही नहीं हूं, आज, आज तक अपनी जिंदगी में कोई सा साल ऐसा नहीं किया जिसमें कुछ सिग्निफिकेंट नहीं किया, कुछ ना कुछ के करे ही जा रहा हूं, रुका ही नहीं, रुका ही नहीं। कौन होगा ऐसा जो एक्टिव ब्रीदिंग करता है? हर पैंतालीस मिनट बाद दस मिनट खुद को देना है, हर पचास मिनट बाद दस मिनट खुद को देना है। आज का स्ट्रेस मैनेजमेंट का एक लाइन में जवाब दे रहा हूं, आज का स्ट्रेस मैनेजमेंट का सेशन एक लाइन में खत्म। क्या बताओ सब लोग, सपने पालने की शौक पालने हैं? सपने ही पालने हैं। स्ट्रेस मैनेजमेंट कैसे होगा? दवाइयां कब नहीं लेनी पड़ेगी? हर दस मिनट बाद। गलत बोला, हर पचास मिनट बाद दस मिनट खुद को देना है। That's it.
Only way. दारू पीने से छोटी जॉइंट मनाली नहीं होगा मैनेज। हर 50 मिनट बाद 10 मिनट खुद को देना है, and this is the only way. और अगर आपको जिंदगी में महान बनना है, कुछ ऐसा करना है कि पूरी दुनिया आपको सल्यूट करे, you have to manage the stress. क्योंकि दुनिया में सबसे तेज तलवार वही चलाता है जो यहाँ से शांत होता है, क्योंकि जो यहाँ से शांत होगा वो यहाँ से बहुत मजबूत होता है। Thank you so much.